Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आप लोगों के लगातार कमेंट आ रहे थे कि सर जी ancient history का सिलेबस डिस्कस कर दीजिए ba 2ndsemester का। आप प्रथम सेमेस्टर का पेपर दे चुके हैं, आप सेकंड सेमेस्टर में आ चुके हैं। पेपर देने के बाद में आप ये मान करके चलो कि आप सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा देने वाले हैं। क्यों? चूँकि आपको फेल तो बिल्कुल होना ही नहीं है। चूँकि अगर आप लोगों ने shukla study point से पढ़ा होगा तो आपको फेल होना ही नहीं है। अगर मान लेते बाई चांस किसी कारण के बस या कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है और आपका एक आध सब्जेक्ट में फेल आप हो जाते हैं या तो उसमें आप बैक पेपर डाल सकते हैं, ठीक है। तो फेल होने का कोई चांस नहीं है, तो बिल्कुल टेंशन आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर प्रथम सेमेस्टर की आपकी परीक्षा हो चुकी है तो सेकंड सेमेस्टर की तैयारी आप शुरू कर दीजिए। सेकंड सेमेस्टर की बहुत सारी वीडियो shukla study point पर 2023 की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी। 2023 में मैंने जो क्लासेस ली हैं सेकंड सेमेस्टर की वो आप देख लीजिएगा। हालांकि नई क्लासेस जल्द ही उपलब्ध करवाऊंगा मैं। ba 2ndsemester में अगर आप पहुंच चुके हैं, फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षा दे चुके हैं, 2024 के जून, मई जून में आपकी परीक्षाएं संपन्न होने वाली हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। प्राचीन इतिहास का सिलेबस आज की वीडियो के माध्यम में डिस्कस करूंगा, यानी कि ancient history में आपको क्या-क्या पढ़ना होता है। तो प्राचीन इतिहास में आपको सबसे पहली बात तो पॉलिटिकल history ऑफ इंडिया के बारे में जानना होता है ba 2ndsemester में, जिसके अंतर्गत 600 बीसी से लेकर के 647 ईस्वी तक के इतिहास के बारे में आपको समझना होता है। किसमें भाई? तो ये प्राचीन इतिहास में, प्राचीन भारतीय इतिहास, पुरातत्व और संस्कृति, ये आपके सब्जेक्ट का नाम है। भारत का राजनीतिक इतिहास 600 ईस्वी से लेकर के, मतलब 600 ईसा पूर्व से लेकर के 647 ईस्वी तक के इतिहास के बारे में हमको समझना है सेकंड सेमेस्टर में बीए की, ठीक है। तो आइए, सभी विश्वविद्यालयों के लिए सिलेबस है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो आप किसी भी विश्वविद्यालय से हैं, यही सिलेबस आपको पढ़ना है, ये बात ध्यान रखिएगा। आइए अब हम सिलेबस पर थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं। सबसे पहला टॉपिक आपका क्या होगा भाई? देखिए, पहला चैप्टर आपका आपको पढ़ना होगा। पहला चैप्टर है अध्ययन के स्रोत, इस सोर्स ऑफ स्टडी। जो सिलेबस होगा वो हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में होगा। देखिए, सोर्स, सोर्सेस ऑफ स्टडी यानी कि अध्ययन के स्रोत। अध्ययन के स्रोत में जैसे कि खास करके छः सौ सैंतालीस मतलब कि छः सौ बीसी से लेकर के या छः सौ ईसा पूर्व से लेकर के छः सौ सैंतालीस ईस्वी तक के इतिहास को जानने वाले जो स्रोत हैं उन स्रोतों के बारे में चर्चा करेंगे। उसमें हम साहित्यिक स्रोत और विदेशी यात्रियों के विवरण और पुरातात्विक स्रोतों के बारे में समझेंगे। बहुत ही बारीकी के साथ अध्ययन करने का प्रयास मैं करूंगा। देखिए, इसमें साहित्यिक स्रोतों में आप देखते हैं धार्मिक साहित्य कुछ है, कुछ ब्राह्मण साहित्य हैं, ठीक है। उसी तरीके से मतलब कि जो है आप देखिए ब्राह्मण साहित्य में वेद पुराण, ठीक है, वेदों में चार वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ठीक है। तो इन सभी के बारे में हम समझने का प्रयास करेंगे। इसके अलावा आरण्यक, उपनिषद, वेदांग, निरुक्त, ठीक है, छंद, ज्योतिष, ये सब हम समझने का प्रयास करेंगे। चूँकि वेदांग जो होते हैं उनकी संख्या छः होती है, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष ये छह वेदांग होते हैं, वेदों को पढ़ने के लिए बनाए गए हैं। इसके अलावा बौद्ध साहित्य, जैन साहित्य, स्मृति साहित्य, जिसमें मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति, नारद स्मृति, पाराशर स्मृति, बृहस्पति स्मृति, कात्यायन स्मृति, इन सभी से हमको स्रोत, ये सब इन्हीं सभी के माध्यम से हमको उस समय के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। इसके अलावा जो है रामायण से, महाभारत से, और इसके अलावा आप देखते हैं ऐतिहासिक रचनाएं कुछ हैं, अर्थशास्त्र जो है चाणक्य की रचना है, नीति शास्त्र जो है नीति सार राजतरंगिणी कल्हण की है। इसके अलावा आप देखते हैं चचनामा रचना हो गई, मुद्रा राक्षस है, अष्टाध्यायी है, गार्गी संहिता है, महाभाष्य, मालविकाग्निमित्रम, तो मालविकाग्निमित्रम कालिदास ने लिखा, महाभाष्य पतंजलि ने लिखा, गार्गी संहिता एक ज्योतिष ग्रंथ है, ठीक है, और यमन आक्रमण का उल्लेख मिलता है इसमें। तो ऐसे तमाम प्रकार की जानकारी जो हमको मिलती है वो अध्ययन के स्रोत वाले चैप्टर में हम चर्चा कर लेंगे और इसको मैं जल्द ही चैप्टर वाइज वीडियो प्रोवाइड करवाने का प्रयास करूंगा, तो वहीं पर हम डिस्कस कर लेंगे विस्तार से, ठीक है। दूसरा पॉइंट है आपका पुरातात्विक स्रोत यानी आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस के बारे में चर्चा करेंगे। पुरातात्विक स्रोतों की अगर बात की जाए तो उसमें आपको कई प्रकार के स्रोत पुरातात्विक स्रोतों में आते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने उसमें आपको कई सारी चीज़ें बताई होंगी पुरातात्विक स्रोतों के माध्यम से। पुरातत्व, उसमें हम पुरातत्व उत्खनन के बारे में चर्चा करेंगे, पुरातत्व अभिलेख क्या होता है, ठीक है, उस एपिग्राफी किसे कहते हैं इसके बारे में जानेंगे, ठीक है, जिसमें तमाम प्रकार के अभिलेख वगैरह, सिक्के वगैरह जो चलाए गए हैं, मुद्रा शास्त्र, न्यूमिस्मेटिक्स के बारे में, तमाम प्रकार के सिक्के जो चलाए गए हैं उन सिक्कों के बारे में, कला और स्थापत्य कला के बारे में, तमाम प्रकार की मंदिरों से तमाम को शिलालेख प्राप्त हुए हैं, तो उन सभी चीज़ों से हम जानकारी प्राप्त करेंगे उस समय के इतिहास के बारे में। तो दूसरे चैप्टर में हम पुरातात्विक स्रोतों के बारे में चर्चा करेंगे। फिर तीसरे चैप्टर की अगर बात की जाए तो उसमें हम महाजनपदों का उदय और विकास कैसे हुआ, जिसमें राजतंत्रात्मक और गणतंत्रात्मक राज्यों की बात हम करेंगे, यानी कि rise and development of Mahajanapadas, monarchical and republican state. Monarchical मतलब क्या होता है, राजतंत्रात्मक, और रिपब्लिकन माने होता है गणतंत्र, ठीक है। राजतंत्रात्मक मतलब होता है कि राजा का लड़का ही राजा होगा, और गणतंत्र का मतलब होता है चुनाव होता है राजा का, ठीक है। तो दो प्रकार के व्यवस्था थी उस समय महाजनपद काल में। महाजनपद में अगर बात की तो सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, तो वो हम चैप्टर नंबर थ्री के अंतर्गत चर्चा करेंगे। जो आपका मिलता है खोडस महाजनपद, उसमें आप देखते हैं खास करके बौद्ध ग्रंथ है एक अंगुत्तर निकाय, उसी अंगुत्तर निकाय में हमको सोलह महाजनपदों के बारे में जानकारी मिलती है, जिसमें आप देखते हैं कई सारे महाजनपद हैं, जैसे कि काशी हो गया, कौशल हो गया, तीसरा है अंग, चौथा है मगध, पांचवा है बज्जी, छठा है मल्ल, सातवां है चेदी, आठवां है वत्स, नौवां है आपका कुरूप, दसवां जो महाजनपद है वो है पंचाल, ग्यारहवां है मत्स्य, इसके अलावा आप देखेंगे सूरसेन बारहवां, तेरहवां है आपका अस्मक, ठीक है, और चौदहवां है अवंती, और पंद्रहवां है गंधार, और सोलहवां है आपका कंबोज। ये सोलह महाजनपदों का उल्लेख जो है अंगुत्तर निकाय में, जो कि एक बौद्ध ग्रंथ है, वहाँ से हमको मिलता है। इसके अलावा जैन ग्रंथ है एक भगवती सूत्र, उसमें भी सोलह महाजनपदों के बारे में उल्लेख मिलता है, लेकिन नाम थोड़ा सा अलग उसमें आपको मिलता है, ठीक है। भगवती सूत्र और अंगुत्तर निकाय में एक प्रकार से सोलह सोलह महाजनपदों के बारे में बताया गया है।
अंगुत्तर निकाय ये बौद्ध ग्रंथ है और जैन ग्रंथ है भगवती सूत्र, ये बात ध्यान रखिएगा। भगवती सूत्र में भी सोलह महाजनपदों के बारे में बताया, जिसमें अंग, बंग, ठीक है, मगध यानी मगह उसको कहा गया है, मलय, फिर पांचवा है मालव, छठवां है अच्छ, सातवां वच्छ। लेकिन सबसे ज़्यादा जो फेमस है या जो तार्किकता का विश्लेषण करता है वो अंगुत्तर निकाय वाला फेमस करता है, यानी अंगुत्तर निकाय जो है उसमें जो बताया गया है वो एकदम से ठीक ठाक बताया गया है, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, दो प्रकार के राज हुआ करते थे, सोलह महाजनपद होते थे, ठीक है। उसमें आप देखते हैं एक प्रकार से वो होता था, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ये गणतंत्र और राजतंत्र तरीके से फैला हुआ था, ठीक है। गणतंत्र और राजतंत्र दो प्रकार के राज्य उस समय हुआ करते थे। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम समझने का प्रयास करेंगे। इसके बाद में आगे देखेंगे, चौथा चैप्टर आपका है मगध साम्राज्य का उदय, rise of Magadh empire. Magadh साम्राज्य के उदय के बारे में चर्चा करेंगे हम, क्योंकि मगध साम्राज्य जो रहा ये सबसे इंपॉर्टेंट साम्राज्य रहता है ये, ठीक है। आप देखेंगे इसके बारे में हम मतलब मगध को जानने का ऐतिहासिक स्रोत, मगध साम्राज्य का उदय के क्या-क्या कारण रहे हैं, उन चीज़ों को जानेंगे हम। इसमें मगध साम्राज्य के बारे में पूरा समझेंगे। मगध साम्राज्य में आप देखूंगा मतलब कि उसमें हर्यक वंश की उत्पत्ति कैसे होती, बिंबिसार उसमें कैसे आता है। हर्यक वंश की बात करें तो 544 से लेकर के 412 ईसा पूर्व का शासन होता है हर्यक वंश का, जिसमें आप देखते हैं 544 ईस्वी में गद्दी पर बैठता है बिंबिसार, चार सौ बानबे ईसा पूर्व तक बैठा रहता है, ठीक है। अजातशत्रु उसके बाद में आता है चार सौ बानबे ईसा पूर्व में, 460 ईस्वी तक गद्दी मतलब ईसा पूर्व तक गद्दी पर बैठा रहता है अजातशत्रु। अजातशत्रु के बाद में आप देखते हैं उदयन आता है, उदयभद्र। इसके बाद में आता है सहस्रनाग वंश, ठीक है, कालाशोक का मतलब कि नंद वंश, ऐसे तमाम प्रकार के वंश जो आते हैं मगध साम्राज्य में, उन सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे, बारीकी के साथ अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो ये चौथा चैप्टर आपका हो जाएगा। इसके बाद में हम पांचवें चैप्टर पर चर्चा करेंगे, ईरानी यानी पारसीक और यूनानी आक्रमण और उनका प्रभाव क्या रहा भारत पर, ईरानी Persian and Greek innovation and influences, यानी इनका जो प्रभाव रहा है मतलब खास करके भारत में आने का, यूनानी आक्रमण का और ईरानी आक्रमण का, उसके प्रभाव के बारे में हम समझने का प्रयास करेंगे, विस्तार से चर्चा करेंगे। और तो जो तमाम प्रकार के विद्वान मतलब जो राजा रहे इसमें, चाहे दारा प्रथम की बात करें या डेरियस प्रथम की बात करें या कुरूस की बात करें, साइरस द्वितीय की, या हम जारकलीस की बात करें, ठीक है। ऐसे ही पारसी का आक्रमण का भारत पर क्या प्रभाव पड़ा है, चाहे उसमें और सिकंदर का आक्रमण खास करके जो हुआ है भारत पर, उसका क्या प्रभाव पड़ा है। सिकंदर और पोरस का युद्ध जो झेलम नदी किनारे हुआ है उसके बारे में, जिसको झेलम का युद्ध कहते हैं, मतलब कि खास करके झेलम और चिनाब नदियों के बीच में स्थित था पोरस का राज्य, और युद्ध होता सिकंदर की, सिकंदर का पोरस से, सिकंदर विजयी होता है, ठीक है। तो उन चीज़ों को हम समझने का प्रयास करेंगे, ओके। और उसके बाद में अगला जो आपका अगला जो चैप्टर आएगा, छठा चैप्टर, उसमें हम मौर्य वंश खास करके मौर्य राजवंश के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें चंद्रगुप्त मौर्य और बिंदुसार के बारे में जानेंगे। बेसिकली हम Maurya dynasty, Chandragupta Maurya and जो है बिंदुसार के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे इसमें, ठीक है। इसके बाद में तमाम प्रकार की जानकारी और भी मौर्य वंश के बारे में देखेंगे। इसके बाद में अगला चैप्टर आपका आएगा अर्थशास्त्र और इंडिका, जिसमें हम चर्चा करेंगे सातवें चैप्टर के माध्यम से अर्थशास्त्र एंड इंडिका पुस्तक के बारे में चर्चा करेंगे। अर्थशास्त्र को लिखा है कौटिल्य ने, इंडिका को लिखा है मेगस्थनीज ने, ठीक है। मेगस्थनीज जो था ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, ये बात ध्यान रखेंगे। अर्थशास्त्र चंद्रगुप्त मौर्य का जो है प्रधानमंत्री होता है। अर्थशास्त्र की अगर बात करें तो उसको कौटिल्य ने लिखा है, ठीक है। जबकि बात करें इंडिका की तो मेगस्थनीज ने लिखा है। दोनों ही मौर्य काल से ही रिलेटेड है, चंद्रगुप्त मौर्य से ही, ये बात ध्यान रखिएगा। और इसमें कई प्रकार की चीज़ों के बारे में बताया गया है कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, विस्तार चर्चा करेंगे। बौद्ध ग्रंथ महावंश के अनुसार कौटिल्य का जन्म तक्षशिला में हुआ था, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। और कौटिल्य का नाम है विष्णुगुप्त, इनका एक नाम है चाणक्य, ये बात ध्यान रखेंगे। ओके, राजनीति का सर्वप्रथम महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। इसके अलावा इसमें जो तमाम प्रकार की चीज़ें बताई गई उसके बारे में समझेंगे। अच्छा, कौटिल्य ने जो राज्य के सात अंग बताए हैं वो भी कौटिल्य की रचना अर्थशास्त्र में ही बताए गए हैं। सात अंग कौन कौन से हैं? पहला है राजा, दूसरा है अमात्य, तीसरा है जनपद, चौथा दुर्ग, पांचवा कोष, छठा सेना और अगला सातवां है मित्र। तो ये सात अंग होते हैं राजा के, ये बात ध्यान रखेंगे। अच्छा, मेगस्थनीज जो है नगर प्रशासन के तीस सदस्यों का एक मंडल करता था जो छः समितियों में बटा हुआ था। तीसरी समिति का कार्य जनगणना कराना था। तो इस तरीके से ये मेगस्थनीज जो है वो कहा, मतलब कि मेगस्थनीज जो था वो सेलुकस निकेटर का सेनापति था जो कि भेजा गया था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। चूँकि चंद्रगुप्त मौर्य के साथ उसकी सेलुकस निकेटर की पुत्री का विवाह हो गया था, चूँकि सेलुकस निकेटर को पराजित किया था किसने, चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य ने मिलकर के। उसके बाद में शादी हो जाती चंद्रगुप्त मौर्य से उसकी पुत्री की, और उसके बाद में उसकी पुत्री की हालचाल लेने के लिए उसने इसके दरबार में भेजा था इसको, मेगस्थनीज के लेखक इंडिका को, मतलब कि इंडिका के लेखक मेगस्थनीज को। आगे देखेंगे आठवां क्वेश्चन है अशोक प्रियदर्शी के बारे में बताएं, यानी जो सम्राट अशोक है उनके बारे में दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व से लेकर के दो सौ छत्तीस ईसा पूर्व तक शासन करते हैं और उनकी जो धम्म नीति रही है अशोक की उसके बारे में समझाएं। तो अशोक प्रियदर्शी, ठीक है, उनके शासनकाल में समझना है और धम्म पॉलिसी उनकी जो रही है उसके बारे में जानना है। तो इस तरह अशोक के कई नाम है, अशोक के पियदस्सी नाम है, पियदस्सन अशोक को कहते हैं सिंहली परंपरा में अशोक का नाम, ठीक है। दिव्यावदान में अशोक का नाम अशोक मिलता है। मस्की अभिलेख में पियदस्सी शब्द का समीकरण अशोक के साथ किया गया है, ठीक है। इसके अलावा आप देखते हैं दीपवंश और सुमंगलम विलासिनी में अशोक का प्राथमिक नाम प्रियदर्शी मिलता है। पुराणों में उसे अशोक वर्धन कहा गया है। अभिलेखों में अशोक को देवनाम प्रिय उपाधि से विभूषित किया गया है। तमाम प्रकार की उपाधियां अशोक के पास रहीं। अशोक के कई सारे नाम हैं। अशोक की धम्म नीति, अशोक का अशोक बौद्ध धर्म क्यों अपनाता है, तमाम प्रकार की चीज़ों के बारे में हम समझने का प्रयास करेंगे और विस्तार से इसके बारे में समझेंगे। अशोक के जो तमाम प्रकार के शिलालेख हैं उन शिलालेखों के माध्यम से हम चर्चा करेंगे। मुख्य रूप से जो अशोक ने चौदह शिलालेखों को मतलब लिखवाया था, उनकी चौदह शिलालेखों की जानकारी हमको मिली है, तो उनके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। फिर उसके बाद में परवर्ती मौर्य सम्राटों के बारे में हम चर्चा करेंगे, तमाम प्रकार की चीज़ों के बारे में हम समझेंगे इसमें, ठीक है। इसके बाद में नौवें चैप्टर में हम देखेंगे मौर्यकालीन भारत, ठीक है। मौर्यकालीन भारत के बारे में, मौर्य पीरियड इंडिया, वो उस समय मौर्यकालीन भारत की क्या स्थिति थी उसके बारे में समझेंगे, ठीक है। इसके बाद में और भी चीज़ों के बारे में, उस मतलब मौर्यकालीन भारत की सामाजिक व्यवस्था कैसी थी, ठीक है। विवाह वगैरह की बात कैसी होती, मतलब विवाह स्त्रियों की स्थिति कैसी थी, वस्त्र और आभूषण कैसे पहनते थे, मनोरंजन के साधन क्या थे, भाषा, साहित्य और शिक्षा की व्यवस्था कैसी थी, इन तमाम अर्थ मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था कैसी थी, कला और स्थापत्य कैसा था वहाँ का, ठीक है। मौर्य युग की जो कला है उस पर विदेशी प्रभाव या लोक कला जो हुई है उस पर क्या प्रभाव रहा है उसके बारे में चर्चा करेंगे हम, ठीक है। इसके बाद में जो आपका दसवां चैप्टर है उसमें शुंग वंश, कण्व वंश, सातवाहन वंश और खारबेल के बारे में हम जानेंगे, ठीक है। Shunga dynasty, Kanva dynasty, Satavahana dynasty and जो है खारबेल राजा के बारे में जानेंगे हम इसमें, ठीक है। दसवें चैप्टर में शुंग वंश एक सौ चौरासी ईसा पूर्व से लेकर के बहत्तर ईसा पूर्व तक जो है शुंग वंश का शासन रहा है, ये बात ध्यान रखेंगे। पुष्यमित्र शुंग ने इसकी स्थापना करी थी, जो सेनापति था मौर्य वंश के अंतिम सम्राट बृहद्रथ का, उसको मार करके पुष्यमित्र शुंग जो है गद्दी पर बैठता है और शुंग वंश की स्थापना करता है। तो पुष्यमित्र शुंग के बारे में चर्चा करेंगे। एक सौ उनचास ईस्वी तक शासन करता है ये, ठीक है। उसके बाद में पुष्यमित्र शुंग का धार्मिक जीवन, आर्थिक जीवन, ये सब समझेंगे। फिर कण्व वंश के बारे में जानेंगे। कण्व वंश की स्थापना जो है बहत्तर ईसा पूर्व में होती है। कब होती है? बहत्तर ईसा पूर्व से लेकर के जो है <coughs> सत्ताईस ईसा पूर्व तक जो है इसकी स्थापना मतलब कि शासन होता है। कण्व वंश बेसिकली ब्राह्मणों का वंश होता है। विष्णु पुराण के अनुसार वसुदेव कण्व के अंतिम शुंग शासक देवभूति को मार करके बहत्तर ईसा पूर्व में कण्व वंश की स्थापना करता है। और विष्णु पुराण और हर्षचरित दोनों में देवभूति को विलासी, व्यसनी और अयोग्य शासक बताया गया है, तो उसको मार करके कण्व वंश की स्थापना करता है कौन? वसुदेव, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। उसके बाद में सातवाहन वंश आता है, सातवाहन वंश फिर शासन होता है उसका। तो इस तरीके से ऐसे इन सभी के बारे में चर्चा करने का प्रयास करेंगे। अच्छा, जो सातवाहन वंश के शासक हैं वो जैसे गौतमी पुत्र सातकर्णी, यानी अपनी माता का नाम आगे लगाते गौतमी पुत्र सातकर्णी, ठीक है, इस तरीके से। तो उनके बारे में यज्ञश्री सातकर्णी, ऐसे तो इन सभी के बारे में हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे। तो ये आपका है जो है दसवें चैप्टर में। आगे देखेंगे ग्यारहवां जो चैप्टर है आपका भारत में विदेशी आक्रमण, जिसमें इंडो ग्रीक आक्रमण, इंडो ग्रीक आक्रमण, पर्थियन आक्रमण, शक आक्रमण, कुषाण आक्रमण जो हुए हैं भारत पर, उसके बारे में हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। उसके बाद में आप देखेंगे कनिष्क वगैरह के बारे में इसी में हम समझेंगे। तो तमाम प्रकार के चीज़ों के बारे में और उस समय की स्थिति, खास करके उस समय की गंधार कला शैली जो फेमस है, धार्मिक स्थिति क्या थी, मथुरा कला शैली क्या है, ये सब प्रश्न पूछे गए हैं। तो इनके बारे में अमरावती शैली क्या है, इसके बारे में हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे। फिर उसके बाद में अगला चैप्टर आपका है, अगला चैप्टर है बारहवां चैप्टर। बारहवें चैप्टर के अंतर्गत हम लोग चर्चा करेंगे गुप्त साम्राज्य का उत्कर्ष और पतन, यानी the rise and fall of the Gupta empire. Gupta साम्राज्य की बात करी जाए तो गुप्त साम्राज्य की स्थापना कैसे हुई, कब हुई, इसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे हम, पूरा विस्तार समझेंगे, ठीक है। और उसके बाद में जो है गुप्त वंश का संस्थापक तो वैसे तो श्रीगुप्त था, ठीक है, वास्तविक संस्थापक श्रीगुप्त होता है, ये बात मतलब गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त है। समुद्रगुप्त ने प्रयाग प्रशस्ति में स्वयं को श्रीगुप्त का प्रपौत्र कहा है कि उसकी प्रपौत्र थे समुद्रगुप्त श्रीगुप्त के, ठीक है। श्रीगुप्त के बाद में घटोत्कच गुप्त शासक बनता है जिसने 319 ईस्वी तक राजा मतलब की शासन किया। उसके बाद में चंद्रगुप्त प्रथम आता है 319 ईस्वी में गद्दी पर बैठता है, 334 तक शासन करता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से उसके बाद में समुद्रगुप्त आता है, चंद्रगुप्त प्रथम का पुत्र होता है। तो ऐसे आगे बढ़ेंगे उसकी, तो ये सब चीज़ समुद्रगुप्त के बारे में चर्चा करेंगे पूरा विस्तार से। इसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। और आपको बता दूँ कि जो है समुद्रगुप्त जो है यूरोप का समुद्रगुप्त था या नेपोलियन था, इसके बारे में डिबेट है, चर्चा करेंगे। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के बारे में, रामगुप्त के बारे में, कुमारगुप्त प्रथम, स्कंदगुप्त, पुरुगुप्त, सभी के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो गुप्त एम्पायर के बारे में विस्तार से जानेंगे। इसके बाद में गुप्त काल का शासन, संस्कृति और सभ्यता के बारे में हम चर्चा करेंगे, विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे गुप्त काल के बारे में, ठीक है। इसके बाद में गुप्त काल में जो है खास करके governance, culture and civilization of Gupta period, वहाँ की शिक्षा, धर्म, कला, संस्कृति कैसी थी, इसको उसके बारे में समझेंगे। इसके अलावा वाकाटक, मौखारी और हूण आक्रमण के बारे में समझेंगे हम, ठीक है। Vakataka, Maukhari and Hun in invasion in India, तो पूरा विस्तार समझेंगे। इसके बाद में पंद्रहवां चैप्टर है वर्धन डायनेस्टी के बारे में, वर्धन वंश के बारे में समझेंगे। उसमें हर्षवर्धन के बारे में जानेंगे। ह्वेनसांग का भारत में, चूँकि ह्वेनसांग उस समय चीनी यात्री है और भारत में आता है ह्वेनसांग हर्षवर्धन के समय में, तो उसके बारे में हम पूरा विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो बहुत ही बारीकी के साथ हम अध्ययन करेंगे। इस तरीके से हर्षवर्धन की मृत्यु छः सौ सैंतालीस ईस्वी में जब हो जाती है तो वहाँ तक हम पढ़ने का प्रयास करेंगे, यानी जब तक हर्षवर्धन की मृत्यु नहीं, हर्षवर्धन के भाई थे, ठीक है, उनका क्या नाम था, हर्षवर्धन के भाई का क्या नाम था, हर्षवर्धन के भाई का नाम था राज्यवर्धन, ठीक है। और राज्यवर्धन द्वितीय खास करके वो थे, क्योंकि उनसे पहले एक राज्यवर्धन प्रथम हो चुके थे, ठीक है। और <coughs> और हर्षवर्धन की एक बहन थी राजश्री, ओके, ये बात है। प्रभाकर वर्धन के दो पुत्र थे, एक राजवर्धन थे, बड़े थे हर्षवर्धन, राज्यवर्धन गद्दी पर बैठते, राज्यवर्धन की हत्या कर दी जाती, उसके बाद में हर्षवर्धन गद्दी पर बैठते। राजश्री उनकी बहन है राज्यवर्धन और हर्षवर्धन की, ठीक है। प्रभाकर वर्धन की पत्नी थी यशोमती देवी, उन्हीं से तीन मतलब कि दो पुत्र और एक पुत्री का जन्म हुआ था। तो इस तरीके से अच्छा थानेश्वर के वर्धनों का क्रमबद्ध एवं विस्तृत इतिहास जो है प्रभाकर वर्धन के समय से ही मिलता है। तो इस तरीके से हम चीज़ों के बारे में समझेंगे। वर्धन वंश को ही पुष्यभूति वंश भी कहते हैं, ये बात भी ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से इन चीज़ों के बारे में हम जानने का प्रयास करेंगे, बहुत ही बारीकी के साथ अध्ययन करेंगे हर एक चीज़ के बारे में। तो ये आपका चैप्टर समाप्त हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है।
तो ये आपका सिलेबस हो गया ancient history का। आप लोगों अगर नहीं जानते तो ये शिक्षा शास्त्र का सिलेबस भी अवेलेबल हो चुका, तो इसको भी आप देख लीजिएगा। इसके अलावा अगर बात की जाए तो जियोग्राफी का भी सिलेबस मैं दे दूंगा, जियोग्राफी का आप देख लीजिएगा, ठीक है। मानव भूगोल पढ़ना है, समाजशास्त्र में आपको society in India, structure, organisation and change पढ़ना, तो इसको भी मैं बता दूंगा जल्दी। तो इस तरीके से सभी सब सब्जेक्ट के सिलेबस को मैं बताने का प्रयास करूंगा। तो आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा सभी दोस्तों के पास, ताकि और भी वीडियोज़ लगातार मैं देता रहूँ और इनके chapter wise videos, model paper और ये सब वीडियोज़, कुछ वीडियोज़ 2023 वाले जो पड़े हैं उनको आप देख लीजिएगा, ताकि जब मैं चैप्टर वाइज वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ तो आपकी समझ में आ जाए सब कुछ, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।